नमस्कार दोस्तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है मनोज की फिल्मी दुनिया में 1955 में बिमल रॉय ने दिलिप कुमार को देवदास बनाया उसके बाद सारुक खान इस रोल में नजर आए अमिताब बच्चन और धर्मेंद्र जैसे सुपर सितारे चहा कर भी परदे पर देवदास का रोल नहीं निभा सके जबकि तयारियां पूरी थी क्यूं हुआ ऐसा आईए जानते हैं ये दिल्चस्प दास्तान लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजेगा देवदास बनना सबकी किसमत में नहीं होता यही वज़े है कि सायद योजना बनने के बावजूद धरमेंद्र और अमिताब बच्चन जैसे बेजोड सितारे कभी परदे पर देवदास के किरदार को नहीं निभा सके लेकिन ऐसा नहीं है कि दिलिप कुमार की देवदास के बाद सीधे ही संजे लिला भनसाली ने सारुक खान को लेकर देवदास बना ली बीच में कई बार ऐसा हुआ कि मेकर्स ने देवदास बनाने की सोची मगर योजना कभी अंजाम तक नहीं पहुँच सका अमिताप बच्चन और धरमेंद्र जैसे सितारे साथ हो तो कौन मेकर देवदास बनाना नहीं चाहेगा अमिताप को लेकर निर्देसक, परकास महरा और धरमेंद्र को लेकर गुलजार जैसे दिगज ने देवदास बनाने की योजना बनाई परंतु फिल्म नहीं बन सकी आज सहरुक खान, एस्वर्य राय और माधोरी दिखसित इस्टारर देवदास को 21 साल पूरे हो रहे हैं लेकिन इस फिल्म से बरसों पहले अमिताब बच्चन और धर्मेंद्र पूरी योजना के बावजूद देवदास नहीं बन सके 1976 में परकास महरा ने अमिताब बच्चन को देवदास बनाना चाहा था अमिताब के साथ वो पारो और चंदरमुखी की भूमिका में सरमिला टैगोर और हेमा मालिनी को लीड भूमिकाओं में ले रहे थे देवदास की कहानी तो परकास महरा को पसंद थी परंतु वो चाहते थे कि इसमें समय के हिसाब से कुछ बदलाव किये जाए कहानी का मौडन वर्जन बनाया जाए मगर प्रोडूसर को बात जमी नहीं वो फिल्म से अलग हो गए उधर देवदास की कहानी को परकास महरा ने नया अंदाज दिया मुकद्दर का सिकंदर बना कर आप याद करें कि कहानी में सिकंदर बने अमिताब राखी को चाहते हैं और अंततह नाचने वाली जोहरा बाई यानि की रेखा के कोठे पर उनके दिल को सुकून मिलता है अमिताब देवदास की तरह ही राखी का प्यार ना मिलने के बाद इसमें सराव में डूबे होते हैं रोचक बात ये है कि जो निर्माता परकास महरा के साथ फिल्म बना रहे थे वो गुलजार के पास पहुच गए गुलजार ने धर्मेंद्र को लेकर फिल्म की योजना बनाई हिरोईने वहीं थी सरमीला टैगोर और हेमा मालीनी फिल्म के सुटिंग सुरू हुई मगर करीब दस दिनों के बाद आर्थिक संकट की वजह से ये फिल्म बंध हो गई धर्मेंद्र ने कई बार यह मीडिया में माना कि वो देवदास का रोल निभाना चाहते थे यह उनका ड्रीम रोल था लेकिन ये संभव नहीं हो सका सोसल मीडिया में आज भी गुलजार की बनते बनते रुख गई देवदास की कुछ तस्वीरे मिल जाती है परकास महराब भले ही खुल कर देवदास का मौडन नहीं बना पाए लेकिन अनुराग कश्चप ने जरूर देव डी नाम से इसी कहानी को नए जमाने में दिखाया अब है द्योल इसमें देव बने थे क्यों याद आया कुछ दोस्तो तो मैं अपना वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप सभी को टाटा बाइबा टेक केर